Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। आज 17 दिसंबर है और आज हमें जो yes bank में क्लोजिंग देखने को मिली वो तकरीबन तीन परसेंट की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। और इस गिरावट के पीछे अगर हम रीजंस की बात करें तो बाजार में एक नेगेटिव खबर देखने को मिल रही है और ये जो खबर देखने को मिल रही है उसके पीछे मुझे बहुत ही बड़ी साजिश नज़र आ रही है और साथ में देखा जाए तो एक अच्छी भी खबर देखने को मिल रही है। तो इन दोनों खबरों के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे इस वीडियो के माध्यम से और कल यानी टुमारो किस तरह के लेवल और टारगेट देखने को मिल सकते हैं उसके ऊपर भी हम एनालिसिस करेंगे चार्ट के ऊपर। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पे नए हैं तो ऐसी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। और देखा जाए तो जो खबर निकल के आई है नेगेटिव, उसके पीछे दोस्तों यहाँ पे yes bank को गिराने की साजिश नजर आ रही है। अभी तक ये नेगेटिव खबर नहीं आ रही थी, जब बारह तेरह रुपये पे चल रहा था yes bank तब नेगेटिव खबर नहीं आई, और जब yes bank उन्नीस बीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है तब यहाँ पे जो नेगेटिव खबर लेके आया है। तो यहाँ पे दोस्तों मुझे बड़े लोगों की इस बड़ी साजिश नज़र आ रही है, तो हम इस खबर के ऊपर पूरा एनालिसिस भी करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। तो सबसे पहले हम आज के कारोबार की सिचुएशन किस तरह के देखने को मिल रही है उसके ऊपर एक नज़र कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आया है और यहाँ पर मैंने yes bank को सर्च करके रखा हुआ है। और आज के कारोबार की सिचुएशन की बात करें तो तकरीबन तीन परसेंट के आसपास की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी अठारह रुपये पिचासी पैसे पे और आज हमें ओपनिंग भी अच्छी देखने को मिली थी अठारह रुपये नब्बे पैसे पे। ओपनिंग काफ़ी अच्छी हुई थी, लेकिन बाद में जो खबर निकल के आई थी उसके चलते हमें गिरावट देखने को मिली और जो हाई बनाया था वो भी हमें जहाँ पे ओपनिंग देखने को मिली वहाँ पे हाई देखने को मिल रहा है। और लो की बात करें तो अठारह रुपये पंद्रह पैसे तक का हमें लो yes bank में देखने को मिल रहा था आज। और फाइनली जो क्लोजिंग देखने को मिली वो अठारह रुपये पच्चीस पैसे के आसपास क्लोजिंग देखने को मिल रही है। और डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई है वो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं तकरीबन तेरह करोड़ चौदह लाख पंचानवे हज़ार क्वांटिटी हमें ट्रेड होती हुई देखने को मिल रही है।
जिसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी की बात करें।
तो छः करोड़ बयानवे लाख पैंसठ हज़ार क्वांटिटी हमें क्वांटिटी हमें डिलीवरेबल क्वांटिटी देखने को मिल रही है। और डिलीवरेबल परसेंटेज निकल के आ रहे हो तकरीबन आप देख सकते हैं पचास परसेंट के आसपास के हमें डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं। नेगेटिव खबर देखने को मिली है, फिर भी यहाँ पे हमें डिलीवरेबल परसेंटेज काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहे हैं और खरीदारी भी होती हुई देखने को मिल रही है। तो दोस्तों यहाँ से आप अंदाज़ा भी लगा सकते हैं। तो कारोबार का सिचुएशन तो काफ़ी बढ़िया हमें देखने को मिल रहा है। तो जो दो खबरें निकल के आई है उसके ऊपर हम नज़र कर लेते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं हम मनी कंट्रोल की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे जो खबर देखने को मिल रही है yes bank के रिलेटेड वो यहाँ पे आप देख सकते हैं Macquarie says Yes Bank's asset quality stress could rise significantly near terms. तो इस खबर को हम थोड़ा विस्तार से देख लेते हो, मैं पेज को थोड़ा स्क्रॉल करता हूँ। और जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्वायरी का कहना है कि yes bank का जो एसेट क्वालिटी है वो उसको नेक्स्ट टू क्वार्टर्स में सिग्निफिकेंटली स्ट्रेस फेस करना पड़ेगा, ऐसा यहाँ पे मैक्वायरी का कहना है और रिपोर्ट में निकल के आया हुआ है।
और इसको मैं थोड़ा पेज को स्क्रॉल करता हूँ और जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं उसके पीछे मैक्वायरिस ने जो जो रीजंस बताया है कि जो yes bank का जो एक्सप्लोजर है वो लार्ज एक्सप्लोजर रियल एस्टेट और होटल इंडस्ट्रीज़ में है और कोविड 19 के चलते रियल एस्टेट और होटल इंडस्ट्रीज़ में काफ़ी इम्पैक्ट हमें देखने को मिले थे। तो इसका इम्पैक्ट सीधा सीधा yes bank का जो एसेट क्वालिटी है उसके ऊपर आता हुआ आपको देखने को मिलेगा। तो कुछ इस तरह के दोस्तों एसेट क्वालिटी को लेकर मैक्वायरी का रिपोर्ट निकल के आया है और इस खबर को मार्केट ने नेगेटिव ले लिया है। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब yes bank बारह तेरह रुपये पे जब ट्रेड कर रहा था तब तो ऐसी कोई नेगेटिव रिपोर्ट निकल के नहीं आई। जब yes bank उन्नीस बीस रुपये पे आ गया तब यहाँ पे इस तरह की नेगेटिव रिपोर्ट लेके आ गए। तो दोस्तों मुझे लग रहा है कि यहाँ से कहीं ना कहीं yes bank को गिराने की बड़ी साजिश मुझे लग रही है। इस तरह की नेगेटिव खबर ला के दोस्तों yes bank को गिराने की कोशिश हो रही है। और देखा जाए तो जो रिटेल लोगों ने, जिन लोगों ने उन्नीस बीस रुपये पे जिन लोगों ने खरीदारी की है, अगर दोस्तों yes bank थोड़ा बहुत भी गिरता है, सोलह सत्रह रुपये तक भी अगर गिरता है तो जो रिटेल इन्वेस्टर है वो तो पैनिक हो जाएंगे और कहीं ना कहीं वो अपनी पोजीशन एग्जिट कर देंगे। तो इस तरह की दोस्तों चाल से आपको बचना चाहिए। और अगर आपने yes bank में इन्वेस्ट किया हुआ है तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखना चाहिए। मैं तो कहता हूँ आप विद इन yes bank के थ्री फोर क्वार्टर्स तक अगर आपने yes bank को होल्ड कर दिया तो आपको yes bank काफ़ी बढ़िया रिटर्न दे सकता है। तो इस तरह की खबरें आती रहती है दोस्तों और ये पार्ट ऑफ मार्केट है। तो इस तरह की खबरों के ऊपर दोस्तों आपको पैनिक होकर पोजीशन एग्जिट नहीं करनी है, ठीक है, मेरी यही सलाह रहेगी। अब दोस्तों जो दूसरी खबर निकल के आई है उसके ऊपर एक नज़र कर लेते हैं, जो कि अच्छी और पॉजिटिव खबर देखने को मिल रही है। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम फाइनेंशियल एक्सप्रेस की वेबसाइट के ऊपर आया है और यहाँ पे जो खबर देखने को मिल रही है yes bank के रिलेटेड, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी पॉजिटिव खबर हमें आती हुई देखने को मिल रही है। और बताया जा रहा है कि yes bank बहुत ही जल्द एक न्यू ई सीरीज़ का डेबिट कार्ड लॉन्च करने जा रहा है, वो भी काफ़ी बढ़िया फ्यूचर्स के साथ। और अगर हम फ्यूचर्स की बात करें तो आपको काफ़ी बढ़िया डिज़ाइंस देखने को मिल सकते हैं और सिक्योरिटीज़ को लेके और एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ हमें न्यू सीरीज़ का डेबिट कार्ड लॉन्च होता हुआ देखने को मिल सकता है। और हाल ही में हमने देखा कि yes bank काफ़ी कंपनियों के साथ टाइप भी करता हुआ नज़र आ रहा था, चाहे वो इंश्योरेंस कंपनियां हो, चाहे वो फिर टेक्नोलॉजी कंपनीज हो, फिर वो क्रेडिट कार्ड की कंपनी हो, तो काफ़ी सारी अलग-अलग कंपनियों के साथ हमें yes bank का टाइप पिछले दिनों में देखने को मिला था। तो कंटिन्यूसली हमें yes bank में काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है दूसरी बैंकों के मुकाबले। तो इस तरह की खबरें हमें देखने को मिल रही है। कुछ पॉजिटिव खबर भी है तो कुछ नेगेटिव खबर भी है। तो खबरें तो दोस्तों मार्केट में चलती रहती है, लेकिन दोस्तों अब अगर आपने होल्ड किया है yes bank को तो आप होल्ड करके रखिए, अच्छा मुनाफा दे के जाएगा yes bank आने वाले दिनों में। अब कल के लिए किस तरह के लेवल और टारगेट देखने को मिल सकते हैं उसके ऊपर एक नज़र कर लेते हैं चार्ट के ऊपर। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे और अभी तक आपने हमारा वीडियो लाइक नहीं किया है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूले दोस्तों।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम ज़ीरोधा के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने yes bank का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने यहाँ पे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं, जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि कल यानी टुमारो किस तरह के लेवल और टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ज़ीरोधा में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज़ीरोधा में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और जिस किसी ने भी हमारी लिंक थ्रू ज़ीरोधा में अपना अकाउंट ओपन किया हुआ है वो हमारे किसी भी वीडियो के कॉमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं, उसको हम हमारा जो पेड सर्विस ग्रुप हम स्टार्ट करने वाले हैं उसमें उसको हम ज्वाइन करेंगे। तो देखा जाए तो आज हमें जो क्लोजिंग देखने को मिली वो तकरीबन अट्ठारह रुपये तीस पैसे के आसपास ही क्लोजिंग देखने को मिली है। और यहाँ पे दोस्तों मैंने एक ट्रेड लाइन ड्रॉ की है और देखा जाए तो कहीं ना कहीं अगर इस ट्रेड लाइन को ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा yes bank तो हमें एक अच्छा फिर अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है। ये ट्रेड लाइन यहाँ पे मैंने 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ड्रॉ की है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे देखा जाए तो अगर इसी ट्रेड लाइन को फॉलो करते अगर yes bank नीचे की तरफ मोमेंटम करता है तो फिर यहाँ पे जो सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो देखा जाए तो आज हमें जो सपोर्ट लेवल देखने को मिला था वो अट्ठारह रुपये दस पैसे का सपोर्ट लेवल देखने को मिला था और यही सपोर्ट लेवल आपको कल भी देखने को मिल सकता है। अगर इस सपोर्ट को ब्रेक करेगा तो नीचे के लेवल पर जो दूसरा सपोर्ट लेवल निकल के आएगा वो सत्रह रुपये साठ पैसे का, जो कि पिछली बार भी कहीं ना कहीं हमें yes bank सपोर्ट लेता हुआ सत्रह रुपये साठ पैसे पे देखने को मिला था और उसके नीचे सत्रह रुपये तीस पैसे का। ये तीन सपोर्ट लेवल को आप कल वॉच आउट कर सकते हैं अगर दोस्तों गिरावट रहती है yes bank में तब। और अगर ऊपर की तरफ मोमेंटम दिखाता है, अगर इस ट्रेड लाइन को ब्रेक करेगा तो हमें फिर यहाँ पे एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है और ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है वो अठारह रुपये पचास पैसे का और उसके ऊपर अठारह रुपये नब्बे पैसे का और उसके ऊपर उन्नीस रुपये चालीस पैसे का, ये तीन रेजिस्टेंस लेवल देखने को मिल रहा है। अगर दोस्तों कल इस ट्रेड लाइन को ब्रेक किया ऊपर की तरफ तो फिर यहाँ पे मुझे लग रहा है कि जो आपको कल टारगेट देखने को मिल सकता है वो उन्नीस रुपये चालीस पैसे तक आपको yes bank ट्रेड करता हुआ नजर आ सकता है और अच्छा खासा एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो अगर दोस्तों आप कल इंट्राडे में पोजीशन बनानी है तो अगर yes bank अठारह रुपये पचास पैसे के ऊपर निकलता है तब आप पोजीशन बना सकते हैं, अठारह रुपये तीस पैसे का स्टॉप लॉस ले सकते हैं और अठारह रुपये नब्बे पैसे का और उन्नीस रुपये पचास पैसे तक के आप टारगेट भी ले सकते हैं। तो इस तरह के कुछ लेवल और टारगेट आपको कल देखने को मिल सकते हैं। आप चाहे तो इन लेवल्स को आप नोट कर सकते हैं और कल आप इन लेवल्स को वॉच आउट कीजिए और कल आप अपना भी एनालिसिस कीजिए और आप अपना भी स्टडी कंडक्ट कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों पोजीशन बनाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज कराना भूले और चैनल पर नया है तो ऐसी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.